हेलो गाइस, क्या आप लोग भी अपने फ़ोन में Canara e passbook application use करते हैं और उससे बैंक स्टेटमेंट वगैरह वगैरह देखते हैं तो आप लोगों को एक प्रॉब्लम आ रहा होगा। तो चलिए यहाँ पर कौन सा प्रॉब्लम है डायरेक्टली मैं यहाँ पर आपको फ़ोन में दिखाकर बताता हूँ और इसका क्या सोल्यूशन होने वाला है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने अपने फ़ोन में Canara e passbook application download कर कर लिया है और जो प्रॉब्लम है मुझे भी फेस करने के लिए आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए यहाँ पर Canara e passbook application है, इसको ओपन करते हैं। इसको ओपन करने के बाद इस तरह से इंटरफेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, यहाँ पर नेटवर्क प्रॉब्लम हो सकता है। तो देखिए इस तरह से एप्लीकेशन ओपन होकर के आ जाता है। तो गाइस देखिए अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि यहाँ पर आप देखेंगे सेंड sms का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ से हम लॉगिन करते हैं सेंड sms करके, तो यहाँ पर क्लिक करते हैं, पहले देखते हैं क्या आता है। तो देखिए यहाँ पर आपको एक नंबर आ जाएगा ऊपर के साइड। इस नंबर पर हमें ये जो डिफॉल्ट मैसेज लिख करके आता है इसको सेंड करना होता है। इसको जब हम सेंड करते हैं इस नंबर पर, उसके बाद वापस से हमें एक ओटीपी आता है या फिर एक मैसेज आता है, sms आता है। जब वो आएगा उसके बाद ही हम यहाँ पर लॉगिन कर पाएंगे canara bank के अंदर। यहाँ पर देखेंगे आप canara bank के अंदर इस एप्लीकेशन के अंदर हम लॉगिन कर पाएंगे। बट यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये जो sms है हमें वापस नहीं आ रहा है, रिटर्न नहीं आ रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है हमें फेस करने के लिए आ रहा है। जब भी हम यहाँ पर सेंड मैसेज के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो ये जो मैसेज है हम यहाँ पर सेंड कर देते हैं, बट रिटर्न में हमें कोई भी मैसेज नहीं आता, जिसके कारण हम लॉगिन नहीं कर पाते। तो ये जो प्रॉब्लम है सभी को फेस करने के लिए आ रहा है। तो चलिए फिर बात करते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे हम लोग फिक्स करेंगे। तो देखिए फिक्स करने के लिए आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर आ जाना है। ये जो Canara e passbook application है इसे हमें होम स्क्रीन पर आ जाना है निकल करके। अभी आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर को ओपन करना है। देखिए प्ले स्टोर को ओपन करेंगे, ये जो प्रॉब्लम है आपको बैंक की तरफ से ही देखने के लिए मिल रहा है, टेक्निकल इशू है। इसको फिक्स करने के लिए आप आएंगे प्ले स्टोर के अंदर, यहाँ पर आपको सर्च बार में जाना है और सर्च बार में जाकर के आपको सर्च कर देना है Canara e passbook application. देखिए यहाँ पर आएंगे तो इस एप्लीकेशन में आपको चेक करना है कि कोई भी अपडेट अवेलेबल है या फिर नहीं, क्योंकि ओल्ड वर्जन में आपको ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा होगा। अभी जो भी लेटेस्ट अपडेट आए होंगे उन पर आपको अपडेट कर देना है। अगर आपके फ़ोन में अपडेट अवेलेबल है तो उसे अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। अगर अपडेट शो नहीं कर रहा है तो आपको वेट करना है, जब तक यहाँ पर कोई भी न्यू अपडेट नहीं आएगा तब तक आपका प्रॉब्लम फिक्स नहीं होने वाला है, क्योंकि ये बैंक की तरफ से टेक्निकल इशू चल रहा है। तो इसको आप अपने से फिक्स नहीं कर सकते हो, कोई भी ट्रिक लगा करके फिक्स नहीं कर सकते हो। बट यहाँ पर एक और तरीका है जिससे कि आप अपने फ़ोन के जितने भी काम करते थे canara bank के, वो सारे काम आप कर पाएंगे। सिर्फ आपको अपने फ़ोन में जो एप्लीकेशन है उसको चेंज करना होगा। तो चलिए फिर बात करते हैं कि आखिर कौन सा एप्लीकेशन है जिससे कि आप सारे काम को कर सकते हैं अगर इस एप्लीकेशन से आपका काम नहीं हो रहा है। तो देखिए यहाँ से आपको बैक चले आना है और वापस से सर्च बार में जा कर के आपको सर्च कर देना है कैनरा ए आई वन। इस तरह से आप सर्च करेंगे तो देखिए canara bank का ही एक एप्लीकेशन है, सेकेंड एप्लीकेशन है। तो इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। सारे काम यहाँ पर भी हो जाएंगे, जितने भी काम आप वहाँ से करते थे सारे काम यहाँ पर भी आपको हो जाएंगे। और इस एप्लीकेशन के भी सेम फीचर्स है जो उस एप्लीकेशन के थे, तो आप लोग इस एप्लीकेशन से भी सारे काम कर सकते हो। तो ये जो एप्लीकेशन है आप लोग अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके इससे भी सारे काम निकाल सकते हो। तो आप इस तरह से कर सकते हो अपने फ़ोन में जो भी काम आप करते थे और उस एप्लीकेशन में जब तक अपडेट नहीं आते हैं तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते। सो गाइस ये जो एप्लीकेशन है इसमें आपको टेक्निकल इशू देखने के लिए मिल रहा है, तो इसको आप फिक्स नहीं कर सकते जब तक अपडेट नहीं आता है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है कॉमेंट करके बताना, और आप लोग उस एप्लीकेशन से काम कर सकते हो और अपडेट आने का आप लोग वेट कीजिए। और वीडियो कैसा लगा है कॉमेंट करके बताना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।